काहे मूर्ख इन नोट बंद हो गई ले के कहीं या चड़ावत है तुरंत वादमी कला है धीरे बोला भगवान के हमके पता नोट बंद हो गई तो के पता नोट बंद हो गई भगवान के थोड़े पता की नोट बंद हो गई तुरंत वादमी गुस्सा में बोला कि नरे तो नहीं थोड़ा लेना कि उनके पता होई, जे लेला हो कि पता है कि पुरान की नोट बंद हो गए, ये मारी नोट ना चड़ाव जाईए। कहला कि हम जजमान एक लाख रूपया पंडी जी के अपन दक्षना देता नी और कगजा पंडी जी के पकड़ाता हूं। कि पंडी जी कहा तक जैसे तुम मंतरवा दला तक नोटिया ओरिजनल चाहिए, तो उनकाला हम हो के मंतरवा ओरिजनल चाहिए तब हम तो के ओरिजनल नोट गेए। गाय हमारी माता है, हमको कुछ नहीं आता है। सुनते थे न भाई। तो उसका अगला जवाब लिख के जानर क्या बोला। कि बैल तुम्हारा बाप है, नंबर देना बाप। यह वो कथा वाचत जात अले के लोगन क्या कथा वाचत लाखों भीड में। को अधा आपके बच्चा का जहिया इंतिहान होकर बेल पत्रा पे सहर लगा के स्यूलिंग पे चिपका दिया। तो आर बेटा बेटी पास हो जीगा। आगले देन अख़बार में खबर छपल क्योकर आपना लईका आधवी में दू बर खेले। का करवा राही मनवा पाई पाई जोड के एक दिन सुगनवा जहीं है पिंजडा के छोड़। कर दो नोट बंदी भाईल ना अब भोजपूरी में सुना लोगान नोट बंदी भाईल तब 500,000 का नोट बंद हो गए तोड़ी देर अब नोट बंदी जब बंद हो गए तब कुछ अदमी जो धार्मी कदमी रहना है वह सोचना कि पूरण की नोट ले जा कि मंदिर में धक अधर चड़ा दें भागवान खुष हो जी यहां बैंक में तो जमा हो ही ना अब पूरा नोट बंदी के पूरण की नोट बंद हो गए तो हुके पता नोट बंद हो गए तो रहन तो आदमी गुसा में बोलल कि नरे मूरख नोटिया भगवान थोड़े लेना कि उनके पता होई जे लेला उके पता है कि पुरान की नोट बंध हो गए ये मारी नोट ना चढ़ावल जाई तो आज चढ़ावल माल के लुट के लेगल पता है कि ना ओए को आदमी, पंडी जी गई लें, किस्सा लेके, कि भाई, जजमान काखश्ठव जीवन में, आम भॉशपुरी में सुना वत 유ों किस्सा, जो उन जोतिबागा फुले लिख लें, भॉशपुरी में बोली ना, नाटक न अतृति रत्न, जोतिबागा फुले लिख लें होग कि एक आदमी बड़ा परसान रहल अजब गयल तो पंडी जी के पास भाई वहत देवता का उतार धरती पर अल्ला कुल दुख कदावा हमरी पास तो गयल कहें मालिक बड़ा परसान है तो कहला कैसे परसान लिया वह पतरा देखी पतरा देखला तो कहें कि तो हर सनी गरह ठीक सामें ना वाए फ़ाब कौन गरह ऑफ शनिक गरह ठीक दिसामें ना बाइया यह यह जिए यहां से दूरबीन देख पते न पहले हैं कि गरह अतारा पृतवी का मतलब का होला यहां लोग पतरा देख के बता हूं है मंगल गरह कि पता ना क्योंकि नाम करी नाम पर कितना चाहिए कि इतना रुपया तो हमरे पास ना है बीच में कोरोना आ गया नोकरी चली गया हमार पती कर नोकरी छुट गया कंपणी ठप हो गया बिजनेस बंद हो गया पैसा ना है कि अच्छा 50% डिसकाउंट आधा लगा देती हैं पर हवन करा दा सनी ठीक जगह पे आ जाएगे अजब उग कहला अदमी कि ना ये तोनो 5-4 रुपया नहीं खे हमरे तो कहा अच्छा ये 1000 रुपया दे तो चटकी हवन करा दे तो सनी ठीक जगह पे आ जाएगे उग कहना माली के तुनों नहीं खे हैं अच्छा 100 रुपया दे वो मंतर दे था हैं एक पढ़त रही है सनी ठीक जगह पर रही हूँ आदमी खड़ा होके आपन जेव थैली निकाल के देखा वा था कहते है एक को रुपया नहीं किये वो गुस्सा में आदमी खड़ा होके कल जब तोरी जेव में एको फुटी कोडी ना तो जो बेटा सनी तो और कुछ न भिगाड़ पाई तो आर माल लूटे बदे कैसन कैसन कहानी बनावे वो गाव में एको आदमी गयल और कहला कि मालिक हम बहुत परसान है तो जो अन धर्ती पर उनकर आउतार रहन एको पन्ना प अन धर्ती में तनी दुचार बार हो आललल तनी ओके पतार अला बिर्सा फुलें बिटकर पिरियार कर तो ओहो एको काज काज लेके वह पे लालल कहला कि हम जजमान एक लाख रूपिया पंडी जी के अपन दक्षना देतानी अब कगजा पंडी जी के पकड़ा थो पंडी ज जैसे दिमाग कताला खुली तो आर माल लुटायल बंद हो जाएगा बाबा साब डॉक्तर अंबेटकर भारत के संविधान के अनुच्छे दिक्यावने में लिख करके गए हैं कि नया भारत बनेगा तो बैग्यानिक चेतना का विकास होगा अंधविश्वास और पाखंड म में आपके बच्चों को केवल धरम करम के नाम पर मूर्ख बनाया जा रहा है और आपका चंदा दान दक्षडा लेके जा रहे हैं दान दक्षडा देना बंद कर दो आधा उनका बीजनेश ब्यापार बंद हो जाए और कोई भी अगर देवी देवता ऐसा है तो आप उस पै हो जाएगा यह बात में कहके जा रहा हूं इसलिए आपके लड़ाई मंदिर मश्यक के लड़ाई नहीं है कलम और किताब बचाने की लड़ाई है कलम और किताब बचेगी तब बबासाद्यों बेटकर के सपनों का भारत बचेगा दोनिया में यहां के लोग गए तो अचार के साथ अपनी जाती विववस्ता लेके गए यह सुमिछ चोहां जी बटे हुए हैं और यहां जितने यूटूबर साथी आये हुए हैं आपके जम्मेदारी है उनका मीडिया करोनों रुपया दे करके उनकी खबर चलाता है और आप अपने मीडिया के लोगों को अगर कराये जाता है और यह जितने बहुजन मीडिया है इनमें जाकर देखें आपके बच्चों के भविश्त के चिंता यहां पर मौझूद है इसलिए इनको मजबूत करिए आपका अपना आधा अंदोलन का रास्ता मजबूत हो जाएगा यह आपके लोग हैं और यह आप से चं काम कियें और बाबा साहब की फोटो लगा हुआ टीशट जब पहन के गए तो बहुत सारे लोगों के कलेजे में दर्द होने लगा एक किस्सा सुनाओं OBC समाज के लोगों एक किस्सा जानो अपना बिंदेशरी प्रसाद मंडल बीपी मंडल साहब बिहार के मुख्यमंत्री थे और वो OBC समाज से आते थे और OBC समाज के लोगों को कई बार लगता है कि हम थोड़े सूद रहें इस किस्सा को सुनिए जब वो मुख्यमंत्री बन गए तो उस समद गंगा में यातायात होता था पानी का जहाद चल रहा था उसका तेल रिस गया तो गंगा में कुछ द लगेगी तो कहां लगेगी बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल खड़े होकर बोले कि देखो एक बात सुनो यह गंगा में जो आग लगी है यह तो तेल रिसने से लगी है लेकिन तुमारे सीने में जो आग लगी है इस आग को मैं और भढ़काऊंगा ताकि जब तक अपने ल कर घहन देता हूं अब बिहार में मुख्यमंत्री थे कर पूरी ठापुर्णाई समाज से आते ते बाल बनाने वाले और उस समय उत्तरप्रदेशमें मुख्यमंत्री ते रामनरेश यादो चर्वाहा समाज-कृषक समाज-पशपालक समाज से आते थे और भारत का समिधान तो दोनों में मुक्ष मंत्री ओवी सी समाज के बने और दिल्ली में बैट कर लोगों ने नारा बनाया कि दिल्ली से चमडा भेजा संदेश बार बनावे कर पूरी या भैश्य राम नरेश गालियां दी गई आरक्षण के नाम पर आपके लोगों को OBC समाज के लोगों अभी पिछले जोनों उत्तर प्रदेश में एक OBC मुक्ष मंत्री थे उनको भी पता नहीं था बहुत कि हम OBC ढंग से हैं और जब उनका सासन राम राजिवाला आया तो जिस दिन उनका घर गंगा जल से दुलवाया आज वो भी कह रहे हैं यह हजारों साल क की लड़ाई है और आज उनको समझ में आ गया है समाजिक न्याय की बात कर रहे हैं इसलिए OBC, SC, ST हम सब की चुकी बिमारी एक हैं इसलिए हमारी दवाई भी एक होगी आओ मिल करके एक जुठ हो करके उस सपने को पूरा करने के लिए एक जुठ हो जाएं जो जो जोतिवा पूले और बाबा साथ दक्तर अंबेटकर का सपना तो क्योंकि अगर यह सपना पूरा नहीं हुआ तो हम लोग कैसा भारत बना पाएं हैं का करवा राही मनवा पाई पाई जोड के एक दिन सुगनवा जहीं हैं पिंजडा के छोड़ी के जो लूट हमने आरक्षन का फायद की बात कहीं और पेपेक्टि सुसाइटी कैसे होगी जब तक हम जाकर अपनी लोगों के भी जागरूक नहीं करें और आखरे में चुकि अब वक्त काफी हो गया है हलाकि जशन आप लोग का पूरी राज चलेगा यह जितनी माताएं बहने आई हुई हैं यह जितने बच्च के आए हुए हैं मैं आप से गुजारिश करके जा रहा हूं एक रुपिया कम हो खर्च कम करना एक रोटी कम खाना एक कपड़ा कम पहनना घर में चुनाई पुताई कम हो सब चल जाएगा लेकिन एक कमेरा वर्क के लोगों 90% वर्क के लोगों सब कुछ त्याद करके अपने पढ़ाता हूं भाई और मैं आप से बोल के जा रहा हूं यह लुटेरा लोगों ने आपके बच्चों की सिक्षा बेच दी डिगरी वाली सिक्षा नहीं डिगरी वाली सिक्षा तो जूट हो जाती है ओरीजिनल सिक्षा जो चेतना की है और सिक्षा कैसी वह एक पंडी जी चले गए यह भुश्पुरिम सुनाई कि एक पंडी की गईलन तो बाबा गुजर गिलन तो उनके पास गईलन कलकते रही हो गई अब दान दक्चडा तनी देदे वल जाता कि कहां दादा जी का आत्मा कहां ऊपर एक लोक में आराम करती है पंडी जी बोलने तो आदमी कर ल तो हमके देब खटिया हम दादा जी तक पहुचा दे नई नई खटिया बनवा के खटिया दिया पंडी जी लेके गई लें और पुछ दिन बाद आई लें तो फिर उपूछला कि आप पंडी जी बताएं दादा का आत्मा कैसे तो कर पहूत मजे में जोन गया तु तु ते उनके तनी बजारी आवा जाएं में बड़ी दिक्कत हो लें अभी पूरा धार्मिक रूप से एक दम अंधा तुरंत नई साइकल बनवा के तुरंत सुपूर्द का दलना अपंडी जी लेके चल दो ना दादा जी के देवें वहीं एको लाइका रहे जोन तनी पढ़ल इकल समझदार लईका रहे हैं उकूल खेला देखाओं के समझ में आवा है अगली बार जब होईला पिता जी हाथ जोड़के बोलना कि दादा जी कईसे तो कई एकदम मजे में हुआ गईया का बढ़ियां दूद पियत हुआ नई की खटी हुआ पर बढ़ियां सुत्त हुआ अस दादा जी कहला कि ना हमके गईया मिलना घटियोए ना सैकिलिया पंडिजी नराज होके करना कईसे पता तुमको नहीं मिला वो सब तो कहां दादा जी हमके चित्थी लिख ले हुआ कि पिटा तोन और जोन और बेजला हमके कुछ रास्ते आई तो लड़कवा बोला वही र क्या संपन होता है ना जूट पकड़ है